उत्तर परदेश के फतेहब पुर जिले में आज परदेश सरकार द्वारा कर्ज माफी योजना के तहत किसानों को प्रमाड पत्र बाटने आये परदेश सरकार के कैबिनेट मिनिस्टर सत्य देव पच्वरी ने जिले के 5003 किसानों को कर्ज माफी के प्रमाड पत्र दिये पर्माड पत्र मिलते ही किसानों के चहरे पर खुसिया देखने को मिली वहीं उन्होंने मीडिया से रूबरू होते वे राहुल गांदी के द्वारा दिये गए बयान का कटाक्ष करते में कहा कि चांदी के चमचों में खाना खाने वाले क्या जानेंगे किसानों का दर्द सुनिए आगे उन्होंने क्या कहा यह काम भू नहीं कर सकते थे क्या आज हम किसान के हित में काम कर रहे हैं गरीब के हित में काम कर रहे हैं तो उनको पेट में तर्द इसलिए कि वह उन्हों उट कर नहीं पाए वो जो अभी कहा गया अटाकोश्वामी तुलिस्किजाद जी ने कहा है कि जाके पाएं नफटी बिमाई तो काजाने पीर पर आई वो तो चान्दी के चमच को मुँ में डाल के पैदा होने थे इस करज माफी के बाद कारेकरम के दुरान किसानों के चहरे कैसे खिल उठे और उनका दिल कैसे खुसी से जूम उठा सुनिये करज माफ किये गए संतोस किसान का क्या कहना है हम थातव लाग के भीमपूर गाउं से आए हैं मन्जन पूर भी है मन्जन पूर भीमपूर के से आए हैं कितना करज लिये थे आप हमने नब्ब्य हजार रुपय करज लिया था यह हमने लिया था जनवरी थोला में सुला जी जी सरकान ने माफ कर दिया है सब माफ कर दिया है क्या ना में अप्पा प्री मोहन से एस प्यान नाइन न्यूज के लिए फतिहपूर से ममताज एहमत की रिपोर्ट माफ कर दिया है